Hello everyone, once again welcome back to my channel. तो आज मैं आप सभी के सामने एक नए ड्रामे के साथ हाजिर हूँ जिसका नाम है लेट्स मीट नाउ. तो ये एक कॉमेडी एंड रोमांटिक ड्रामा है। आई होप कि आप सभी को ये ड्रामा बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और आप इस ड्रामे को एंड तक ज़रूर देखेंगे। तो दोस्तों, इस ड्रामे को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से एक छोटे से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना भी। So without wasting any more time let's start this video. तो दोस्तों, ड्रामे की शुरुआत में हमें इस ड्रामे की फीमेल मेल लीड दिखाई जाती है जिसका नाम ये जीक्यू होता है और वो एक डायरेक्टर होती है। और आज वो काफ़ी फेमस पर्सनैलिटीज़ का इंटरव्यू भी लेने वाली होती है, तो वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होती है। इतने में ही वहाँ पर उसके यहाँ काम करने वाला एक लड़का आता है। वो उसे बताता है कि जो लोग उन्हें इंटरव्यू दे रहे हैं उनमें से एक लड़की कह रही है कि वो ब्लू कलर का ड्रेस नहीं पहनेगी बल्कि दूसरे कलर का ड्रेस पहनेगी। तो इन सारी चीज़ों को देखकर वो काफ़ी ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं क्योंकि उनके शो पर जो बाकी गेस्ट आ रहे थे उन्होंने उनको ब्लू कलर की ड्रेस पहनकर आने के लिए कहा था और अगर वो किसी और कलर के कपड़े पहनकर आ गई तो डेफिनेटली बाकी गेस्ट तो यही सोचेंगे कि वो उन्हें डिसरिस्पेक्ट करना चाहते हैं। इसलिए जीक्यू डिसाइड करती है कि वो खुद ही जाकर अब उनसे बात करेगी। अब तक वो पर्सनली उस गेस्ट को नहीं जानती थी, लेकिन उसे जहाँ तक पता था कि वो काफ़ी ज़्यादा रूड है और वो कभी भी किसी से तमीज़ से बात नहीं करते, लेकिन उसे तो अपने शो को बचाना था और इसके लिए उससे बात करना ज़रूरी था। इसीलिए वो उसके पास जाती है और बड़े ही पोलाइटली उससे बोलती है कि आपको उस ड्रेस को पहनने में कोई प्रॉब्लम है क्या? अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें बता दीजिए, हम आपकी हेल्प करेंगे। तो वो लड़की बड़े ही एटीट्यूड में उससे बोलती है कि नहीं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मुझे वो ड्रेस पसंद नहीं आई है, इसलिए मैं अपने मनपसंद की ड्रेस पहनूंगी। उस घमंडी एक्ट्रेस की बातों को सुनकर शिक्यू उससे बोल भी कह सकती थी, तो वो बस उससे रिक्वेस्ट कर रही होती है कि वो उनके ड्रेस कोड के अकॉर्डिंग ही ड्रेस पहने, लेकिन वो उसकी बिल्कुल भी बात नहीं मानती है। इस सारे सिनेरियो को देखकर उसके साथ जो उसके दो दोस्त आए होते हैं वो एक दूसरे से बोलने लग जाते हैं कि जितना हमने इसके बारे में सुना था ये तो उससे भी ज़्यादा घमंडी है। मानते हैं कि ये काफ़ी बड़ी सेलिब्रिटी है, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि अपने नीचे वालों को कुछ भी नहीं समझेगी। शिक्यू के इतने रिक्वेस्ट करने पर भी वो एक्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं मानती। इन सारी चीज़ों को देखकर शिक्यू को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और उसके बाद वो शूटिंग करने के लिए चली जाती है। वहाँ पर उसकी दोस्त भी उसके साथ होती है और शिक्यू को इतने बैड मूड में देखकर वो उससे बोलने लग जाती है कि तुमने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी ना, लेकिन उस बेवकूफ़ एक्ट्रेस की वजह से तुम्हारी सारी मेहनत खराब हो गई। चलो तुम टेंशन मत लो, आई होप कि सारी चीज़ें ठीक हो जाएगी। तभी शिक्यू उससे बोलती है कि तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, मुझे तो पता है कि सारी चीज़ें ठीक ही हो जाएंगी और वैसे भी कुछ टाइम तो मुझे उसके साथ काम करना है, उसके बाद वो अपने रास्ते और मैं अपने रास्ते। तो शिक्यू की दोस्त उससे बोलती है कि मिस्टर फू यहाँ पर नहीं आ रहे। एक्चुअली में जो मिस्टर फू होते हैं वो शिक्यू के बहुत अच्छे दोस्त होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा हैंडसम होते हैं और उनकी एक सिक्योर जॉब भी होती है। शिक्यू की दोस्त उन्हें पसंद करती है, लेकिन उसने आज तक ये बात शिक्यू को नहीं बताई थी। तभी शिक्यू उससे बोलती है कि शायद उसे कुछ काम होगा इसलिए वो यहाँ पर नहीं आया।
तो शीक्यू की दोस्त उससे बोलती है कि ऐसी बात है या फिर कहीं उसने गर्लफ्रेंड तो नहीं ढूंढती अपने लिए। तभी शीक्यू उससे हंसते हुए बोलती है कि तुम्हें लगता है कि उसकी बस की है गर्लफ्रेंड ढूंढना। इन सारी बातों को सुनने के बाद वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और थोड़ी देर बाद वो शीक्यू को बोलती है कि मैं तुम्हारे लिए ड्रिंक लेकर आती हूँ। ऐसा ही कहने के बाद जैसे ही वो वहाँ पर से जाती है तभी शीक्यू के सामने एक हैंडसम सा लड़का आकर खड़ा हो जाता है। और ये जो लड़का है ये हमारे इस ड्रामे का मेन लीड है जिसका नाम कि जाओशी है। तो जाओशी शीक्यू के सामने आकर उससे बोलने लग जाता है कि मिस आपको नहीं लगता है कि आप गलत टारगेट पर हिट कर रही हैं, इसीलिए तो आपका स्कोर नहीं बढ़ रहा है। तो शीक्यू उससे बोलती है कि I am so sorry, मैंने ध्यान नहीं दिया था, but I will make sure कि मैं ऐसा दोबारा ना करूँ। तो उसके बाद शीक्यू उससे बोलने लग जाती है कि बाय the way तुम फर्स्ट टाइम यहाँ पर आ रहे हो क्या? तो जाओशी उससे बोलता है कि हाँ ये तो मेरा फर्स्ट टाइम है यहाँ पर।
जाओशी काफ़ी ज़्यादा हैंडसम था तो शिकी उससे बात करने का बहाना ढूंढने के लिए उससे बोलती है कि तुम्हें शूटिंग करनी आती है। जहाँ शिक्यू एक कदम उठाती है उधर भी जाओशी भी दो कदम उठाता है और उससे बोलने लग जाता है कि नहीं मुझे तो शूटिंग करनी नहीं आती है। तो शिक्यू उससे बोलती है कि ओके तुम्हें शूटिंग करनी नहीं आ रही है तो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें सिखा दूंगी, वैसे भी मैं काफ़ी अच्छी शूटिंग कर लेती हूँ। इस तरीके से वो उसे बताती है कि किस तरीके से बेसिक शूटिंग की जाती है। अब उसे भी क्या पता था कि जिस इंसान को वो ये सारी चीज़ें सिखा रही है वो ऑलरेडी प्रो प्लेयर है इस सारी चीज़ों में, बट फिर भी वो शीक्यू के सामने ऐसा बिहेव करता है जैसे कि उसे कुछ भी नहीं आता है। थोड़ी ही देर में जैसा ही उसका निशाना सही लगता है तो शीक्यू उसकी तारीफ करने लग जाती है और उससे बोलने लग जाती है कि फर्स्ट टाइम में तुमने कितना अच्छा कर लिया ये सब। तो जाओशी उसे बोलता है कि नहीं नहीं ये सब तुम्हारी वजह से पॉसिबल हो पाया, वरना मैं तो ये सब कर भी नहीं पाता। बाय the way क्या तुम मुझे अपना मोबाइल नंबर दे सकती हो, क्योंकि मैं यहाँ पर अक्सर अकेला ही रहता हूँ, जब मैं फ्री होऊंगा तो मैं तुम्हारे साथ आ जाऊंगा। उसकी बातों को सुनकर शीकी उससे बोलती है कि वैसे मैं ऐसे किसी को अपना नंबर नहीं देती हूँ, लेकिन तुम मुझे एक अच्छे लड़के लग रहे हो और हैंडसम भी, तो मैं तुम्हें अपना नंबर दे रही हूँ। तो जब वो दोनों इसी तरीके से बातें कर रहे होते हैं तभी वहाँ पर फू और रोंग भी आ जाते हैं। एक्चुअली में जो फू था ना वो भी सोंगशी को पसंद करता था, इसीलिए जैसे ही वो सोंगशी को एक लड़के के साथ देखता है तो उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और उसके बाद वो उससे पूछने लग जाता है कि आखिरकार ये लड़का कौन है। तभी सोंगशी उसे बताती है कि ये फर्स्ट टाइम यहाँ पर आया है और उसने उसे शूटिंग करना सिखाया है, काफ़ी अच्छा स्कोर भी किया है इसने फर्स्ट टाइम पर ही। अब जब सोंगशी उसकी तारीफ करती है ना तो फू को काफ़ी ज़्यादा जलन महसूस होती है और वो उससे बोलने लग जाता है कि अच्छा तुम इतना ही अच्छा खेलते हो तो एक बार मेरे साथ भी कॉम्पिटिशन हो जाए। तो इसी तरीके से उसका चैलेंज जाओशी भी एक्सेप्ट कर लेता है। थोड़ी ही देर में दोनों के बीच का कंपटीशन स्टार्ट होता है और जाओशी इतना ज़्यादा स्मार्ट होता है ना कि वो जानबूझकर शीक्यू की सिंपैथी और अटेंशन पाने के लिए हार जाता है और जैसा वो सोचता है बिल्कुल वैसा ही होता है। जाओशी को देखने के बाद फू उससे बोलने लग जाता है कि बच्चे तुम्हें अभी प्रैक्टिस की और ज़्यादा ज़रूरत है, तभी तुम मेरे कॉम्पिटिटर बन सकते हो। तभी शीकी उससे बोलने लग जाती है कि अरे कोई बात नहीं, तुम्हें इस तरीके से डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है, ये तो तुम्हारा फर्स्ट टाइम था और ये तो अक्सर यहाँ पर आकर प्रैक्टिस किया ही करता है, मुझे पता है कि एक दिन तुम इसे बीट ज़रूर करोगे।
तभी वो बोलने लग जाता है कि फर्स्ट टाइम में तो क्या हुआ, मैंने जब फर्स्ट टाइम खेला था ना तो मेरे इससे अच्छे स्कोर आए थे। तो जब वो सभी इसी तरीके से बात कर रहे होते हैं तभी जाओशी के लिए उसके कोच का फ़ोन आता है और उसके बाद उसे ना चाहते हुए भी वहाँ पर फ़ोन रिसीव करने के लिए जाना पड़ता है।
तो सबसे पहले तो जैसे उसके कोच उससे बात करते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा खुश जाते हैं क्योंकि वो दोबारा से चाइना वापस आ गया था और ऊपर से वो काफ़ी अच्छा शूटर भी था, तो वो इस बार काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर सकता था। उसके कोच को उससे बहुत सारी उम्मीदें भी थी। तो इसी तरीके से उसके कोच उससे बोलते हैं कि वो बहुत ही जल्द उससे मिलने के लिए आया। तो जाओशी उनसे बोलता है ठीक है। थोड़ी ही देर में कॉल कटने के बाद जाओशी वहाँ पर बैठे अंकल से पूछने लग जाता है कि ये जो लड़की यहाँ पर खड़ी है ये अक्सर यहाँ पर आया करती है या फिर ये फर्स्ट टाइम है इसका यहाँ पर आए हुए। तो सबसे पहले तो वो अंकल मुस्कुराते हैं और उसके बाद उससे बोलने लग जाते हैं कि नहीं ये लड़की तो यहाँ पर नहीं आती है, लेकिन इसके सामने जो लड़का खड़ा हो रखा है ना वो यहाँ पर रोज आता है। तो जब जाओशी बात करने के लिए जाता है तभी शीकू को भी कॉल आता है और उसे पता चलता है कि जो घमंडी एक्ट्रेस है उसका किसी ने वीडियो बना दिया है जिसमें कि वो अपने स्टाफ के साथ बदतमीजी कर रही थी। अब इन सारी बातों को सुनने के बाद वो और भी ज़्यादा टेंशन में आ जाती है क्योंकि इस टाइम उसने उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था और उस पर अगर कोई भी मुसीबत आती तो डायरेक्टली वो मुसीबत शीकू पर भी आती, इसलिए वो फटाफट से वहाँ पर से चली जाती है। तो वहाँ पर से जाने से पहले वो उन्हीं अंकल के सामने आती है जहाँ पर कि जाओशी खड़ा हुआ होता है और जैसे ही वो उसे देखता है ना तो वो एकदम घबरा जाता है। तभी शिकी उनसे बोलती है कि वो उसके दोस्त को उसके घर पर छोड़ दे क्योंकि उसे कोई ज़रूरी काम है, उसे वहाँ पर से जाना पड़ेगा। तो वो उसे बोलते हैं कि ओके, ऐसे ही कहकर वो भाग कर वहाँ पर से चली जाती है। जैसे ही वो वहाँ पर से जाती है तभी अंकल को याद आता है कि वो तो अपना पर्स ले जाना भूल ही गई है। जैसे ही जाओशी ये सुनता है तो वो इस मौके को कैसे गंवा सकता था। वो फटाफट से अंकल से उस पर्स को लेता है और उससे बोलता है कि अरे अंकल आप क्यों तकलीफ ले रहे हो, मैं हूँ ना, मैं चाहता हूँ और मैं उसे पर्स देकर आ जाऊँगा। शीकू को वहाँ पर से अचानक से जाता हुआ देखकर वो भी काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है। उसके बाद वो सॉन्ग के सामने आता है और उससे बोलने लग जाता है कि इस तरीके से अचानक से वो कहाँ गई, सब कुछ ठीक तो है ना। तो सॉन्ग उससे बोलते हैं कि कुछ भी ठीक नहीं है, इसकी लाइफ में हमेशा मुसीबतें ही आती रहती है। जिसका ये इंटरव्यू लेने वाली थी ना उस लड़की का किसी ने गलत वीडियो बनाकर डाल दिया है जिसकी वजह से उसे काफ़ी ज़्यादा हेट मिल रहा है। मैंने सुना है कि वो एक्ट्रेस काफ़ी ज़्यादा बदतमीज़ है, बिल्कुल भी तमीज़ से बात नहीं करती है वो किसी से भी। I don't know कि वो शीक्यू के साथ किस तरीके से बिहेव करेगी। थोड़ी ही देर में शीक्यू अपनी दोस्त के पास जाती है तो उसके दोस्त से बताती है कि उसने उस एक्ट्रेस का ये वीडियो बनाया था और उसने ये वीडियो किसी को भी सेंड किया था, उसने ये वीडियो सिर्फ अपने फ्रेंड को सेंड किया था। उसकी इन बातों को सुनकर शीक्यू को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो उसे बोलने लग जाती है कि तुम्हें उसकी प्राइवेसी पे इंटरफेयर करने की क्या ज़रूरत थी, तुम्हें पता भी है कि वो पहले से ही कैसी है और जैसे ही उसे पता चलेगा कि ये सारी चीज़ों के पीछे तुम हो तो वो तुम्हें बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगी। उसकी इन बातों को सुनकर उसकी दोस्त रोने लग जाती है। तभी शीक्यू उससे बोलती है कि प्लीज़ इस तरीके से रो मत, अब रोने से सब कुछ ठीक नहीं होगा, हमें इसका कोई सोल्यूशन तो निकालना पड़ेगा, मुझे ही अब उनसे जाकर बात करनी पड़ेगी और उन्हें मनाना पड़ेगा। थोड़ी ही देर में वो उस एक्ट्रेस के पास जाती है जिसने कि अपने आप को एक रूम में बंद कर लिया होता है। तो वो उसके मैनेजर की परमिशन लेकर थोड़ी ही देर में उसके रूम के बाहर पर जाती है जहाँ पर कि वो उससे बोलने लग जाती है कि वो उसे माफ़ कर दे, लेकिन वो एक्ट्रेस उसकी एक बात भी नहीं सुनती है। तो इन सारी चीज़ों से फ्रस्ट्रेट होकर वो बाहर पर आकर बैठ जाती है और अपने आप से बोलने लग जाती है कि पता नहीं हमेशा मेरे ही साथ ऐसा क्यों होता है, मैं सारी चीज़ों को सही करने की कोशिश करती हूँ लेकिन पता नहीं भगवान को मुझसे क्या प्रॉब्लम है। तभी उसके सामने जाओशी आ जाता है जो कि उसकी सारी बातों को सुन रहा होता है और उसके बाद वो उसके सामने आकर बोलने लग जाता है क्या मैं जान सकता हूँ कि तुम इतना ज़्यादा परेशान क्यों हो, थोड़ी देर पहले तो तुम्हारा मूड बिल्कुल ठीक था, अचानक से तुम्हारे मूड को क्या हो गया।
तो शिकी उससे बोलती है कि कुछ खास नहीं, बस ऐसे ही थोड़ा मूड खराब हो गया। तो जब वो दोनों रास्ते पर जा रहे होते हैं तभी शिकी उसे बताती है कि वो एक डायरेक्टर है और उसकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं। और उसके बाद वो जाओशी से बोलती है कि तुमने मुझे कुछ अपने बारे में बताया नहीं, तुम क्या करते हो? तो जाओशी उसे बोलता है कि मैं अभी अब्रॉड से पढ़कर आया हूँ। तो शिकी उसे बोलते है कि ओ तुम अब्रॉड से पढ़कर आए हो, इसका मतलब कि तुम काफ़ी ज़्यादा पढ़ने में तेज होंगे। तो जाओशी उसे बोलता है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक मिथ है कि जो कुछ भी अब्रॉड से पढ़कर आएगा वो काफ़ी तेज़ होगा पढ़ाई में, पर मैं बिल्कुल भी पढ़ाई में तेज नहीं हूँ। तो उसके बाद शिकी उसकी बातों को सुनकर हंसने लग जाती है और उससे बोलते हैं कि तुम तो एकदम मूड चेंजर हो, तुम्हें पता है कि मेरा मूड अभी कितना खराब हो रखा था, लेकिन तुम्हारी बातों को सुनकर मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। बाय द वे अगर तुम कल फ्री हो तो तुम मेरे साथ डिनर पर चलोगे, मैं तुम्हें डिनर कराऊंगी। तो जाओशी उससे बोलता है कि मैं अपने न्यू फ्रेंड के ऑफर को मना कैसे कर सकता हूँ, और वैसे भी मैं तो हमेशा फ्री रहता हूँ, तो मैं तुम्हारे साथ जरूर आऊँगा। तो नेक्स्ट डे जाओशी अपने कोच को सरप्राइज देने के लिए वहाँ पर एक डिलीवरी बॉय बनकर जाता है, जहाँ पर कि उसने अपने फेस को अपनी कैप से कवर किया होता है ताकि कोई भी उसे पहचान ना पाए। लेकिन थोड़ी देर में जैसे ही उसके कोच उसे पहचान जाते हैं तो वो हंसने लग जाता है। उसके बाद उसके कोच उससे बोलते हैं कि तुमसे इतने सालों बाद मिलकर बहुत ही खुशी मिली। इतने में ही वहाँ पर भागकर उसका दोस्त भी आता है और वो भी जाओशी को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। थोड़ी ही देर में कोच सभी लोगों को वहाँ पर बुलाते हैं और जाओशी को उनसे इंट्रोड्यूस करवाते हैं। थोड़ी ही देर पे वो सभी से बोलते हैं कि जाओशी एक बहुत ही अच्छा शूटिंग प्लेयर है और उसे बहुत सारे अवार्ड भी मिले हैं इसमें, वो उन सभी का सीनियर है। तो सभी लोग उसके लिए तालियां बजाने लग जाते हैं। तभी जाओशी उनसे बोलता है कि तुम्हें मुझसे डरने की ज़रूरत नहीं है, भले ही मैं तुम्हारा सीनियर हूँ लेकिन तुम सभी मुझे एज अ फ्रेंड ट्रीट करोगे। तो दूसरी तरफ शिकी अपने उसी दोस्त से मिलने के लिए जाती है जिसने कि उस एक्ट्रेस की वीडियो बनाई होती है। वो उससे बोलती है कि मुझे पता है कि तुमसे बहुत बड़ी गलती हुई है और ये सच में तुम्हारी सबसे बड़ी गलती है क्योंकि इसकी वजह से तुम्हारी जॉब भी जा सकती है। तुम्हें एक बहुत ही सीरियस वार्निंग मिली है उनकी तरफ से। आई होप कि तुम इस मिस्टेक को दोबारा से रिपीट नहीं करोगे क्योंकि किसी की भी प्राइवेसी इस तरीके से लीक करना ये बहुत ही बुरी बात है। I know कि तुमने जो कुछ भी किया तुम्हें कुछ भी आइडिया नहीं था कि इसकी वजह से क्या क्या हो सकता है, लेकिन तुम आज के बाद ऐसी हरकत कभी भी रिपीट मत करना। ऐसा ही कहकर वो वहाँ पर चली जाती है। थोड़ी ही देर में वो जाओशी को मैसेज करती है और उससे बोलती है कि क्यों आज आओगे ना तुम मेरे साथ डिनर करने के लिए? तो वो उसे बोलता है कि हाँ हाँ ज़रूर। थोड़ी ही देर बाद जैसे ही वो डिनर करते हैं उसके बाद वो ड्रिंक पीने के लिए जाते हैं, जहाँ पर कि वो दोनों साथ में बैठे होते हैं और एक दूसरे से इस तरीके से बातें कर रहे होते हैं जिस तरीके से वो बहुत ही अच्छे दोस्त लग रहे होते हैं। जाओशी उससे बोलता है कि आज से पहले तुमने कभी ड्रिंक भी किया है? तभी वो उससे बोलती है कि हाँ मैं बहुत ड्रिंक करती हूँ, मुझे ड्रिंक करना बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन मैं ज़्यादा नहीं पी पाती हूँ, बट यू डोंट वरी, मैं तुमसे तो ज़्यादा ही पी लेती हूँ। तभी जाओशी उससे बोलता है कि नहीं तुम्हें देखकर तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो शिकी उससे बोलती है कि अच्छा तुम्हें तो मैं प्रूफ करके दिखाऊंगी। इस तरीके से वो अपने बहुत सारे ड्रिंक ऑर्डर कर लेती है और उसके बाद एक ही साथ उन सभी को पीने लग जाती है। थोड़ी ही देर में वो जाओशी से बोलती है कि तुम्हारी एज कितनी है, तुम तो मुझे बहुत ही छोटे लगते हो, तुम्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है जैसे तुम सिर्फ बाईस साल के हो। तो जाओशी उससे बोलता है कि तुम तो काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, तुम्हें कैसे पता चला? बाय द वे तुम्हें क्या लगता है मैं कितने साल की हूँ? तो जाओशी उसे बोलता है कि तुम तो मुझे पच्चीस साल की लगती हो। तो शिकी उसे देखकर बोलने लग जाती है कि हाँ तुम तो मुझसे अभी बहुत छोटे हो, तुम्हें देखकर तो मुझे ऐसा लगता है जैसे कि तुम मेरे छोटे भाई हो। तो जाओशी उससे बोलने लग जाता है कि अच्छा तुम मुझे छोटा बोलो लेकिन भाई मत बोलो, मैं तुम्हारा भाई नहीं हूँ, तुम्हारा दोस्त हूँ। तो उसकी बातों को सुनकर शीक्यू हंसने लग जाती है और इसी तरीके से हमारा आज का एपिसोड भी यहीं पर ही खत्म हो जाता है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको ये ड्रामा अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये ड्रामा अच्छा लगे तो नेक्स्ट एपिसोड देखना बिल्कुल भी मत भूलना। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय।